Welcome back to the Maths Warriors. आप सभी लोग UPRTOU नॉर्मल बीएड और स्पेशल बीएड के फॉर्म भर दिए होंगे। दोस्तों 30 तारीख last date है। आज वेबसाइट अच्छी चल रही, कभी-कभी दिक्कत हो जाती तो आप लोग घबरा जाते हैं, जबकि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, फॉर्म सभी के भर जाएंगे। उसके बाद दोस्तों लेट फीस के साथ भी फॉर्म भरने का आपके पास मौका है, तो घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं। लेकिन दोस्तों मैंने एक चीज़ देखी है, आप तो बीएड का मतलब है आप सभी बीएड एक से समझते हैं। बहुत से ऐसे ज्ञानी लोग हैं जिनसे मैंने कहा कि इस बीएड की थोड़ा अच्छे से तैयारी कर लो तो अच्छी रैंक वगैरह आ जाएगी, तो उनका कहना है कि ये तो है तो यूपी बीएड के ही तरीके हैं, जिस तरीके से यूपी बीएड का एग्ज़ाम होता है उसी तरीके से है। तो मैं पहले तो डाउट आपके क्लियर कर दूं, अगर आप कुछ लोग पुराने समय से मुझसे जुड़े होंगे तो यूपी बीएड में भी मेरी रैंक 1000 के आसपास थी, ठीक है, उसमें भी अच्छे नंबर थे। लेकिन दोनों पेपर डिफरेंट हैं, आप उसको एक सा ना समझे। मेरा दोनों में ही सिलेक्शन हुआ था, फिर मैंने एक इसी को चुना, डिस्टेंस वाले को, ठीक है। तो अब आप समझे किस तरीके से क्या है। मैं आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दूं कि आपको करना क्या है कि यूपी बीएड से पहले तो इसको रिलेट नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं। वो अलग है, ये अलग है, और इसीलिए आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जा रहा है। यूपी बीएड से आप लोग इसको रिलेट कर रहे हैं। पहली बात तो यूपी बीएड का जो पेपर होता है वो आप लोग समझते होंगे, सिलेबस में समझा दूं। पार्ट वन पार्ट टू दो भाग में होता है, दो पेपर होते हैं, छः घंटे पूरे दिन भर में पेपर होते हैं, 10 से 1 आई थिंक, फिर उधर 2 से 5, ठीक, इस तरीके से। माइनस मार्किंग बहुत होती, वन बाई थर्ड की माइनस मार्किंग होती है, और एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, ठीक है। और पहला जो पेपर होता है उसमें सामान्य ज्ञान आती है, और पार्ट 2 में लैंग्वेज आती है जिसमें हिंदी और इंग्लिश में से कोई एक करनी होती। ये एक पेपर होता है 200 मार्क्स का, 100 क्वेश्चंस होते हैं, 200 मार्क्स, और 3 घंटे का समय होता है। पार्ट 2 की अगर अब हम लोग बात करें, जो सेकंड पेपर होता है उसमें होता है आपकी रीजनिंग 50 नंबर की, पचास नंबर, 100 नंबर की 50 क्वेश्चन होते हैं। और उसके बाद आपका जो भी आप जिस भी स्ट्रीम के हैं, मान लेता हूं आप साइंस स्ट्रीम के तो साइंस सेक्शन आप 50 क्वेश्चन करेंगे, अगर आप आर्ट के हैं तो आर्ट करेंगे, वाणिज्य के हैं तो वाणिज्य के करेंगे, ठीक है। ये हो गया यूपी बीएड का। अब इसको समझते हैं नॉर्मल बीएड और स्पेशल बीएड, जो कि उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन ओपन यूनिवर्सिटी कराती है। यहाँ पर बिल्कुल परिवर्तन है, यहाँ पर केवल एक पेपर होता है, 3 घंटे का होता है, माइनस मार्किंग होती नहीं है, ठीक है, और एक क्वेश्चन एक ही नंबर का होता है।
200 टोटल क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर भी बटा हुआ है part one part two, but वो दोनों एक ही पेपर में आते हैं, कोई अलग से पेपर नहीं मिलता है, तो किसी प्रकार की आपको कंफ्यूजन नहीं रखना। पार्ट वन में यहाँ पर 50 मार्क्स की जीके आती है और 50 मार्क्स की रीजनिंग आती है। पार्ट वन होता है जो सभी के लिए कंपलसरी है, ठीक है, इस बात को आप समझ गए। यहाँ पर 40 नंबर की टीचिंग एप्टीट्यूड नॉर्मल बीएड में आती है और स्पेशल बीएड में दिव्यांग वाला सेक्शन आता है, डिसेबिलिटी के क्वेश्चंस आते हैं 40-40, जो कि सभी को करने। 140 मार्क्स तक बिल्कुल सेम पैटर्न है, ठीक है, इतना आपने कर लिया। उसके बाद जो लैंग्वेज के सेक्शन है, जो सब्जेक्ट्स हैं, यहाँ पर 5 सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। 5 सब्जेक्ट्स में से किन्हीं दो सब्जेक्ट्स को आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके लिए स्नातक से कोई लेना देना नहीं है। जिस तरीके से नॉर्मल बीएड में स्नातक का लेना देना कि स्ट्रीम ये होनी चाहिए, वो यहाँ पर स्ट्रीम से कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए फर्जी के चक्कर में ना पड़ो, इसको UP B Ed से रिलेट ना करो। UP B Ed में माइनस मार्किंग, यहाँ माइनस मार्किंग नहीं, वहाँ छः घंटे पेपर होता है, यहाँ केवल एक पेपर होता है, वहाँ दो शिफ्ट में पेपर होता है, वहाँ अलग है, उसको इसको रिलेट ही मत करो। वहाँ टीचिंग एप्टीट्यूड नहीं आती, यहाँ अलग कर देती है टीचिंग एप्टीट्यूड और दिव्यांग वाले वो क्वेश्चंस। तो यहाँ 200 मार्क्स का इस तरीके का पैटर्न आता है, यहाँ स्ट्रीम से कोई लेना देना नहीं, आप 5 सब्जेक्ट्स में से कोई भी दो कर सकते हैं, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। इसलिए मैं आपसे बार-बार बोल रहा हूं कि Maths Warriors को सुने, समझें, टेलीग्राम ज्वाइन करें और हमारे ऐप को भी आप लोग ज्वाइन कर लें। इसीलिए कोर्स हमारे डेली इतने ज़्यादा सेल हो रहे हैं। अब तो मुझे क्लासेस भी लानी पड़ी, 1 मई से वो क्लासेस भी शुरू हो रही हैं। आप Play Store पर जाएं, Maths Warriors सर्च करें, वहाँ पर आप लोग देखेंगे तुरंत सबसे ऊपर देखने को मिलेगा। उसके बाद उसको आप रेटिंग भी कर दें, ठीक है। रेटिंग करने के बाद जब आप अंदर जाएंगे तो बहुत सारे कोर्सेज हैं, जो भी आपके मन में डाउट हो, पीडीएफ एक लेनी, दो लेनी, प्रैक्टिस सेट लेना है, क्या करना है, फुल सिलेबस लेना है, मेरी लाइव क्लास लेना है, सभी के साथ कॉम्बो लेना, कुछ भी करना हो, जो भी आपकी इच्छा हो, उस ऐप में जाएं, अपने हिसाब से परचेज करें। और अभी तो दोस्तों ऑफर भी चल रहा है 30 तारीख तक के लिए, M W maths fifty, maths twenty five, maths fifteen, तीन कूपन चल रहे हैं, अलग-अलग कोर्सेज पर लगेंगे। ये सारी चीज़ें हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग एक बार भरोसा करेंगे Maths Warriors पर, जो खुद रैंक होल्डर है, चाहे वो UP B.Ed हो, चाहे नॉर्मल बीएड, कोई भी हो। इवन मेरे टीटी में, यूपी टीटी, मैं आपको बता दूं, I think 2017 का पेपर था, 121 नंबर थे, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि कोई एक एग्जाम को क्लियर करके मैं आपको बता रहा हूं। UP B.Ed में भी मेरी रैंक है, यहाँ पर भी UPRTO में भी रैंक है। तो रैंक के नीचे मैं बात करता नहीं हूँ, और वही मैं आपसे भी चेष्टा रखता हूँ कि आप लोग भी, और आप देख सकते हैं यूट्यूब पर भी मैं अपना परचम लहरा रहा हूँ।
एक लाख बारह हजार आज सब्सक्राइबर हैं अपने पास, सिल्वर बटन है, सब कुछ है। अब Play Store पर भी ऐप है। धीरे धीरे आप देखेंगे किस तरीके से क्या चीज़ें यहाँ पर डेवलप होंगी, बढ़ती जाएंगी। पिछली बार बहुत सारी पीडीएफ्स में मेरी समस्याएं थी, बच्चे मेल पर मेल पढ़ नहीं पा रहे थे, कुछ दिक्कतें थी। इस बार सब कुछ ऐप पर दे दिया यार। ऐप बनवाने में भी बहुत खर्चा आता। कुछ लोग बोल रहे कि सर आपका कोर्स की फीस थोड़ी हाई है। बेटा मजबूरी है, बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, लेकिन थोड़ा एक्सपेंसेस हो जाए लेकिन आपको एक अच्छा कंटेंट मिले, घर बैठे मिले, ये मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी है। एरर फ्री मिले। तो Maths Warriors को Play Store से download करें, परचेज करें। एक WhatsApp नंबर दोस्तों दिख रहा होगा, इक्यानवे चालीस नब्बे सत्ताईस जीरो नौ, ये मेरा नंबर नहीं है, आप यहाँ पर टीम का नंबर है। कोई भी आपको किसी भी प्रकार का डाउट आता है आप यहाँ पर मैसेज कर देंगे, आप मैसेज करेंगे आपको सारे डाउट्स दोस्तों क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूँ मेरी बातों को आप समझ गए, जुड़ गए हमारे चैनल Maths Warriors से। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, bye bye. दो इंटरव्यू जल्दी आपको कल एक देखने को मिलेगा, सिलेक्टेड बंदे का पिछली बार जिसको कानपुर हमारा ही कॉलेज मिला, किस तरीके से क्या रहा उनको मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। उसके बाद हमारे एचओडी जहां मैं पढ़ता था उनसे मेरा बहुत घनिष्ठ संबंध है। जब बच्चे होनहार होते हैं तो उनसे खुद टीचर्स जुड़ते हैं, तो उस तरीके से मेरा एचओडी से संबंध है, संदीप सर से। कल उनका भी इंटरव्यू आएगा, तो आप लोग जुड़े रहें बस Maths Warriors से, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। कोर्सेज बाई करें, क्लासेस लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, bye bye.